Chandigarh नगर निगम लोगों को भारी जुर्माने की चेतावनी देते हुए कूड़े की 4 बाल्टियां लगाने को कह रहा है, लेकिन वहीं दूसरी ओर शहर में स्कूलों के पास कूड़ा कचरा dump हो रहा है। जी हां, शहर के समाजसेवी लिखमा राम बुदानिया ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर करते हुए शहर की स्वच्छता पर सवाल खड़े किए हैं। शहर की नगर निगम कमिश्नर अनिंदिता मित्रा सेक्टर 18 में रहती हैं और इसी सेक्टर में एक गवर्नमेंट मॉडल स्कूल की दीवार के पास प्लास्टिक का कचरा, मिक्स कचरा, हॉर्टिकल्चर वेस्ट आदि dump किया जा रहा है, जिसे लेकर समाज सेवी लिखमा राम ने वीडियो बनाते हुए निगम के सफाई व्यवस्था पर व्यंग भी किया है।
19 जुलाई शाम को करीब 7 बजे का टाइम है। सेक्टर 18 में ये गवर्नमेंट मॉडल स्कूल की जो दीवार है इसके पास में ये पहले जो कूड़ा घर था उसके पास में आप देख सकते हैं। Chandigarh सफाई में एक नंबर आने से अब कोई नहीं रोक सकता। और डड्डू माजरा की जो समस्या है उसका भी समाधान हो गया है, क्योंकि यहाँ नया डंपिंग ग्राउंड हमने बना लिया है। और इसमें आप देख सकते हैं प्लास्टिक तो शहर में कंप्लीट बंद हो गया है। स्टेज में यहाँ प्लास्टिक भी आपको कुछ नहीं दिखेगा। गीला सूखा कूड़ा सब अलग अलग है। हॉर्टिकल्चर वेस्ट जो है वो अलग प्रोसेस के लिए भेजा जाता है, ये आप देख सकते हैं। अब आप कौन कह सकता है कि Chandigarh हमारा सफाई में एक नंबर रैंक नहीं आएगा। ये आप देखें, ये भाई साहब आए हैं, ये भी हमारे शहर को साफ रखने में काफी कोशिश कर रहे हैं। ये आप देख लें पूरा, ये जमीनी सच्चाई है हमारे शहर की सफाई की। यहाँ ना कोई बदबू है, ना कोई मक्खी मच्छर है, बिल्कुल स्मार्ट सिटी। और ये सेक्टर 18 है जो बहुत ही शहर का बीच है, वीआईपी सेक्टर माना जाता है। कमिश्नर मैडम जो हमारे कॉर्पोरेशन के, उनका रेजिडेंस भी सेक्टर 18 में ही है।
बता दें कि Chandigarh नगर निगम शहर के स्कूलों में स्वच्छता की पाठशाला कार्यक्रम चला रहा है। वहीं शहरवासियों को सफाई और कचरा प्रबंधन के प्रति जागरूक कर रहा है, लेकिन जिस तरह से यहां पर स्कूल के साथ कचरे को dump किया जा रहा है, ये न केवल स्वच्छता अभियान पर सवाल खड़े करता है, बल्कि इस सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों की जिंदगी से भी खिलवाड़ है, क्योंकि यहाँ पर कचरा dump होने से कई तरह की बीमारियां फैलने का खतरा बना रहेगा और दुर्गंध लगातार आती रहेगी। Punjab Kesari टीवी के लिए Chandigarh से कुलदीप कुमार की रिपोर्ट।